अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में पढ़ने जा रहे हैं कि इंटरेक्टिंग कैसे एक इफ़ेक्टिव डिज़ाइन कंसेप्ट है आप डेफिनेटली छोटे बच्चों की क्लासरूम को अरेंज करने के लिए। सो लास्ट टाइम हम पढ़ चुके हैं कि फ्रैंक स्मिथ ने हमें बताया था कि बच्चों में लिटरेसी स्किल्स को इफ़ेक्टिवली डेवलप करने के लिए क्लासरूम के अंदर तीन कंडीशंस का होना ज़रूरी है, जिसमें पहली थी डेमोन्स्ट्रेशन और आज हम पढ़ने जा रहे हैं इंटरेक्शन और एंगेजमेंट इन लिटरेसी। सो रीडिंग करने का बुनियादी मकसद सिर्फ आपको सिखाना और पढ़ाना ही नहीं होता। डेफिनेटली रीडिंग का मकसद ये होता है कि उसको पढ़ा जाए और उसको इंजॉय भी किया जाए। जब तक हम उसे इंजॉय नहीं करेंगे ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग स्किल में कन्वर्ट नहीं होगी। सो, बच्चे लर्न बाय डूइंग करते हैं। जब वो देखते हैं कि जो बाकी लोग हैं वो रीडिंग स्किल्स को या मुख्तलिफ़ किस्म की राइटिंग uh, uh, जो डेमोज़ हैं उसको कैसे डिस्प्ले कर रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं और लिखने के लिए वो क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं और किस किस मकसद के लिए वो एक दूसरे से लिख के या बातचीत करके या रीड आउट करके कम्युनिकेट कर रहे हैं। आ, बच्चे लिटरेसी रिलेटेड एक्टिविटी में तब पार्टिसिपेट करते हैं जब वो क्या करते हैं, जब वो किसी को देखते हैं कि वो कैसे पार्टिसिपेट कर रहा है और वो कैसे स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा है। जब वो खुद एक्सपीरियंस करते हैं और अंडरस्टैंड करते हैं कि इम्पोर्टेंस क्या है, पावर क्या है रीडिंग की और राइटिंग की, और उसको करके दिखाने से कितना ज़बरदस्त और पावरफुल इम्पैक्ट होता है। डेफिनेटली उन्हें वहाँ पे एक टीचर चाहिए जो उन्हें ये एक्शन करके दिखाए, दोस्त चाहिए जो ये फ्रिक्वेंटली खेल खेलें इकट्ठे मिलके एक दूसरे के साथ। आप बच्चे किताबों को पढ़ते हैं, जब वो टीचर को पढ़ते देखते हैं और उसको एंजॉय करते देखते हैं, so they actually took the book और उसके बाद वो किताब खोलते हैं और किताब खोल के वैसे ही प्रिटेंड करते हैं जैसे टीचर पढ़ रहा था। उसके बाद वो वैसे ही आर्टिफिशियल या स्यूडो नोट्स बनाते हैं जैसे टीचर बना रहा होता है, एक दूसरे को कहानियाँ सुनाते हैं जैसे टीचर सुना रहा होता है, रिकॉर्ड करते हैं मैसेजेस, एक पोएम्स को सुनते हैं, वाइट बोर्ड पे या ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं, ड्राइंग्स को इस्तेमाल करते हैं और वो सप्लाईज जो वहाँ पे मौजूद होती हैं लिटरेसी सप्लाईज या टूल्स उसको इस्तेमाल करते हैं जब वो किसी को वो इस्तेमाल करते देख चुके होते हैं। जब वो किसी को इस्तेमाल करते देख चुके होते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि बच्चे कॉन्फिडेंस से जाते हैं और उनके दिमाग में वो तमाम चीज़ें रिकॉल होती हैं कि मेरे टीचर या मेरे फ्रेंड ने इन चीज़ों को कैसे इस्तेमाल किया था। अब उन चीज़ों से खेलते हैं इस उसी तरीके से जैसे आपने उन्हें खेल के दिखाया होता है। सो, यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि without the idea और confidence that learning to read and write is possible, children do not engage in literate behaviour. बच्चों के अंदर ये कॉन्फिडेंस का डेवलप होना ज़रूरी है कि वो पढ़ भी सकते हैं और वो लिख भी सकते हैं। और उससे पहले ये कॉन्फिडेंस कैसे डेवलप होता है, जब वो प्रिटेंड प्ले में ये सारे काम कर रहे होते हैं।
तो रीडिंग राइटिंग में जो हमारा पहला इशू ये आता है, वो ये आता है कि बच्चों को कई दफ़ा ये बहुत डिफ़िकल्ट और इम्पॉसिबल लगता है। जब वो खेल खेलते हैं जिसके अंदर वो एक्चुअली रीडिंग या एक्चुअली राइटिंग नहीं कर रहे होते, तो ये कॉन्फिडेंस खुद ब खुद ही बिल्डअप होना शुरू हो जाता है और बच्चों की मोटिवेशन बढ़ जाती है, उनका इंटरेस्ट बढ़ जाता है, उनके एटीट्यूड्स बढ़ जाते हैं reading, writing, speaking, listening skills की तरफ से। वैरायटी ऑफ इंस्ट्रूमेंट है रीडिंग राइटिंग के, जो एक वैरायटी ऑफ रेंज बच्चों को मुहैया करते हैं, जिससे बच्चे इनकरेज होते हैं, उन चीज़ों को इस्तेमाल करते हैं और फिर आ, इस्तेमाल करने के बाद उनके अंदर ये एटीट्यूड्स हमें डेवलप होते नज़र आते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर बच्चे की अभी हैंड राइटिंग डेवलप नहीं हुई या वो कॉन्फिडेंट नहीं है, तो वहाँ टाइपराइटर हो सकता है, कंप्यूटर का कीबोर्ड हो सकता है जिसमें बच्चा टाइप कर सकता है और इस तरीके से अपनी स्किल्स को इन्हांस कर सकता है या कॉन्फिडेंस डेवलप कर सकता है कि ऐसे ना सही ऐसे सही मैं राइटिंग की तरफ आ रहा हूँ। तीसरा इंपॉर्टेंट कंडीशन जो बच्चों में लिटरेसी स्किल्स को डेवलप करने के लिए ज़रूरी है क्लासरूम में, वो है सेंसिटिविटी टू लिटरेसी। ये क्रूशियल क्यों? क्योंकि बच्चे जब तक सेंसिटिव नहीं होते और वो सेंसिटिवली नहीं देख रहे होते अपनी टीचर को कि वो किस काम में इंगेज है, वो वो बिहेवियर डिस्प्ले नहीं करते। तो हमारे सामने है कि literacy activity without a certain level of sensitivity to other people literate display वो नहीं हो पाती। बच्चों का उस तरफ सेंसिटाइज होना ज़रूरी है। अब ये सेंसिटिविटी कैसे डेवलप की जाए बच्चों में कि आप भी ये करें, that is a good behaviour, that is a literate behaviour, that is a smart behaviour. Definitely जब टीचर और स्टूडेंट आपस में इंटरेक्ट करते हैं, इंटरेक्टिव रीडिंग्स होती हैं, एक्टिविटीज़ होती हैं जिसमें टीचर उन्हें डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता है, बताता है और बच्चों को इनवाइट करता है कि वो भी ये काम करें, वो भी इन चीज़ों को इस्तेमाल करें, और वहाँ बच्चों के लिए उन चीज़ों का होना ज़रूरी है। सो, जितनी मज़ेदार किस्म की चीज़ें जिसको हम लिटरेसी टूल्स कह रहे हैं, प्रॉप्स कह रहे हैं, बच्चों के लिए अवेलेबल होंगी, उतनी ही ज़्यादा हमें डायनामिक उनकी एक्टिविटीज़ नज़र आएंगी और ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रोबेबिलिटी बढ़ती जाएगी कि बच्चे अपनी रीडिंग राइटिंग के एक्शंस में, प्रिटेंड प्ले में इंगेज होंगे, उनमें कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और आने वाले ग्रेड्स में वो इन एक्शन को हकीकत का रूप धार के एकेडमिया में रीडिंग राइटिंग में बेहतर होते जाएंगे।